Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Genius Doctor Black Belly Miss. Chapter इकहत्तर टू अस्सी। मोकियान युआन ने करीब करीब अपने पूरे घर को उलट दिया और तलाशी ली, लेकिन फिर भी उन्हें कुछ भी संदिग्ध नहीं मिला। इतनी गहन खोज के बाद वह तनाव महसूस कर सकता था और गेहूं के रात के फूल से जहर पहले ही उसके सिस्टम पर आक्रमण कर चुका था और उसके स्वास्थ्य और सहनशक्ति को खत्म कर चुका था। उनका स्वस्थ हृष्टपुष्ट शरीर अब बीते दिनों की बात हो गया था। जैसे ही वह कुछ राहत पाने के लिए बैठा, उसका पूरा माथा पसीने की पतली परत से ढक गया। क्या आप सुनिश्चित हैं कि वास्तव में मेरे निवास में नीच चीज है? उसने इत्मीनान भरे अंदाज में पूछा। अदिति इत्मीनान से चाय की चुस्कियां ले रही थी कि आखिर में उसने प्याला नीचे रखा और उसे जवाब दिया, गेहूं के रात के फूल के जहर को प्रशासित करने के लिए इसे मौखिक रूप से शरीर में प्रवेश करना होगा। मोकियान युआन का मुंह फड़कने से उसका चेहरा लाल हो गया। यह लड़की ठीक है, उसने स्वीकार किया कि उसने नहीं पूछा और उसने मान लिया कि यह उसके पास कुछ है। हालांकि उसने उसे पहले क्यों नहीं बताया और केवल इतना उपद्रव करने के बाद ही उसे बताया? मुझे भूख लगी है। अदिति को इस बात की परवाह नहीं थी कि मोकियान युआन का चेहरा कोयले की तरह काला था। मोकियान युआन ने अपने दांतों को पीसते हुए खुद को याद दिलाया कि वे इसमें एक साथ थे। वह केवल चुपचाप उबल सकता था क्योंकि उसने नौकरों को अध्ययन में भेजे जाने के लिए दोपहर का भोजन तैयार करने का आदेश दिया था। यह यह क्या खाना चाहता है? मोकियान युआन ने काले फर की गेंद को देखा जो अब उसकी गोद में मुड़ी हुई थी। अपनी पूंछ को घुमाते हुए उसने पीछे मुड़कर देखा। उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। यह कल की घटना के बाद यह काली बिल्ली उसके दिल में एक साया छोड़ गई थी। वह अभी भी इस काली बिल्ली की उत्पत्ति का पता नहीं लगा सका। अगर यह संविदात्मक भावना थी तो रुकिए, यह सही नहीं हो सकता। संविदात्मक भावना के साथ अदिति का अपनापन पूरे देश में जाना जाता था। जागरण समारोह के दौरान इस लड़की के पास कोई नहीं था। खाना चाहते हैं? अदिति ने अपनी गोद में बैठी छोटी काली बिल्ली को देखा। मियाओ, छोटी काली बिल्ली ने पलक झपकते ही अपनी झाड़ीदार पूंछ को अपनी बाहों पर ब्रश किया, धीरे से उसे अपनी बाहों में ऊपर और नीचे घुमाया। मछली, मैं मछली खाना चाहता हूँ। मछली, उसने जवाब दिया। मोकियान युआन का मुंह एक बार फिर से थोड़ा सा हिल गया। इस बिल्ली और लड़की के बीच अजीब सी बातचीत देखकर दुनिया के बारे में उनका नजरिया ताज़ा हो गया। कुछ ही समय बाद नौकर अध्ययन कक्ष में आए और डेस्क को भोजन के एक बड़े समूह से भर दिया, जैसे रंग बिरंगे व्यंजनों ने पूरी मेज को भर दिया। बगल में एक आठ खजाना मैंडरिन मछली थी। किसी को इसके लिए बुलाने की आवश्यकता के बिना यह तेजी से मेज पर कूद गया और स्वादिष्ट मछली के लिए खुद को संतुष्ट किया। अदिति चुपचाप खाना खाने बैठ गई। दूसरी तरफ मोकवान फी को कोई भूख नहीं थी क्योंकि उसका कोई मूड नहीं था, क्योंकि वह जहर के स्रोत का पता लगाने में विफल रहा था। उसने बस एक हाथ पर अपनी ठुड्डी टिकाकर शराब का एक प्याला डाला और देखा कि अदिति धीरे धीरे उसके सामने स्प्रेड का नमूना ले रही है।
हालांकि अदिति दुबली पतली थी, लेकिन उसकी कुख्याति इतनी प्रसिद्ध थी कि लोग अवचेतन रूप से उससे बचते थे और उससे डरते थे। हालांकि उसके सामने लड़की सिर्फ एक जवान लड़की थी जो अपने भोजन का आनंद ले रही थी। अगर वह लिन पैलेस में पैदा नहीं हुई होती तो उसका जीवन बहुत शांत और आसान होता। अदिति धीरे धीरे प्रत्येक व्यंजन का स्वाद चख रही थी। वास्तव में जितना खाना उसने खाया उतना ही खाना बिल्ली के पास भी था। मोकियान युआन को इस महिला तानाशाह द्वारा अधिक से अधिक दिलचस्पी महसूस हुई, जिसे पूरी राजधानी ने उसे बुलाया था। हालांकि यह केवल तीसरी बार था जब वह उससे मिला था, हर बार उसने उसे जो एहसास दिया वह अलग था। पहली बार उसका जन्मदिन भी था, उसे स्पष्ट रूप से याद था कि वह साल उसकी उज्ज्वल मुस्कान और चमकदार आंखों की जोड़ी हमेशा अपने छोटे भाई का पीछा करती थी जहां भी वह जाता था। वह स्पष्ट रूप से उसके द्वारा मारा गया था। वह प्यार में एक सुंदर युवा युवती थी। दूसरी बार कल जन्मदिन का भोज था, लेकिन इस बार उसकी प्रतिष्ठा एक पायदान ऊपर चढ़ गई थी, लेकिन एक बुरे तरीके से उसका नाम काफी समय तक हर किसी की जुबान पर था। वह एक कोने में चुपचाप बैठी थी, बहुत शांत, जब तक उसकी उपस्थिति को लगभग भुला नहीं दिया गया। मो जुआन के बावजूद फी और बाई युन जियान के प्यार भरे दृश्य। वह डगमगाई नहीं और वहीं बैठी रही जैसे वह किसी दूसरी दुनिया में हो। जब वह उससे फिर से बगीचे में मिला तो उसे आश्चर्य हुआ कि इस छोटी सी लड़की का वास्तव में एक मजबूत चरित्र था। आज तीसरी बार था, उसने महसूस किया कि उसे उसका दूसरा पक्ष पता चल गया है। वह चुपचाप बगल में देखती रही थी पूरे समय जब वह जहर की तलाश में खुद को बेवकूफ बना रहा था। इस लड़की का थोड़ा शरारती पक्ष भी था। यद्यपि भोजन करते समय उसे घूरा जा रहा था, फिर भी अदिति ने शांत और संयमित तरीके से भोजन करना जारी रखा। जब वह अपनी चॉपस्टिक से खाना उठाती थी तो उसकी आंखें नीची थी, जैसे कि वह एक कमरे में अकेली हो, न कि क्राउन प्रिंस के निवास के अध्ययन में, जिसके चारों ओर क्राउन प्रिंस बैठा हो। लंबे समय तक घूरने के बाद यह देखकर कि उसकी कोई प्रतिक्रिया नहीं थी और न ही उसका सिर उठाने का इरादा था, मो कियान युआन उब गया और उसने अपना कप ऊपर उठाया और एक ही घूंट में उसे नीचे गिरा दिया। एक बार जब शराब उसके मुंह में चली गई तो एक तेज मसालेदार सनसनी ने उसके पूरे गले को उसके पेट तक नीचे तक झुलसा दिया। इससे पहले कि वह समझ पाता कि क्या हो रहा है, उसे एक और लहर महसूस हुई जैसे कि उसके भीतर आग लग गई हो और वह आगे झुक गया और उल्टी कर दी। बिना किसी चेतावनी के उसने अपना पूरा पेट भोजन से भरी मेज पर खाली कर दिया था। अदिति ने अंत में ऊपर देखा, उसके हाथों में एक छोटा कांच का कटोरा था और दूसरा हाथी दांत की चॉपस्टिक की एक जोड़ी थी। जैसे ही उसने मोकियान युआन को देखा जो अभी भी शांत आंखों से उल्टी कर रहा था, छोटी काली बिल्ली जम गई। इसने मछली के उस अनछुए हिस्से को देखा जो अभी भी टेबल पर था, जो एक संदिग्ध तरल से ढका हुआ था। इसके फर पर भी कुछ छींटे पड़े थे। मैं मोकियान युआन को पता था कि उसने चीजों को गड़बड़ कर दिया है और वह खुद को समझाना चाहता था, लेकिन इससे पहले कि वह आगे कुछ बोल पाता, उसे एक बार फिर से मतली महसूस हुई और उसने जल्दी से अपना मुंह ढक लिया और कमरे के कोने में पहुंच गया और एक लकड़ी के बैरल में पकड़ लिया और उसमें उल्टी कर दी। अदिति ने शांति से कटोरी और चॉपस्टिक नीचे रख दी और खुद उठकर बर्बाद व्यंजनों की मेज को छोड़ दिया। मियानो, छोटी काली बिल्ली अपनी पिछली मूर्छा से उबर गई क्योंकि उसने अपनी पीठ को झुकाया। वह मेज से कूद गया और पागलों की तरह साफ मुलायम कालीन से रगड़ खाने लगा।
मालिक, तुम हमेशा ऐसे क्यों हो? आप जानते थे कि गेहूं के रात के फूल के जहर के संपर्क में आने के प्रभाव से उल्टी हो जाएगी, आप उस मूर्ख को चेतावनी क्यों नहीं दे सकते थे? छोटी काली बिल्ली के आंसू बह रहे थे क्योंकि वह अपने कीमती काले फर को साफ करने की कोशिश कर रही थी, कालीन के खिलाफ खुद को रगड़ रही थी। मैं भूल गया। अदिति शांति से एक कोने में, कमरे के एक कोने में मोकियान युआन को डकार लेते हुए देख रही थी क्योंकि वह एक लकड़ी के बैरल को कसकर पकड़ रहा था। दूसरी तरफ काली बिल्ली कालीन पर पागलों की तरह लौट रही थी। उसके होंठ एक छोटी सी मुस्कान में ऊपर की ओर मुड़े हुए थे। कमरे के बाहर पहरेदारों को भीतर से शोरगुल सुनाई दे रहा था। हालांकि उन्होंने अंदर जाने की हिम्मत नहीं की क्योंकि उन्होंने पूछा कि क्या सब कुछ ठीक है। मोकियान युआन, जिन्हें उल्टी हो रही थी, रोने का मन कर रहा था और वह उन्हें दूर जाने के लिए दहाड़ा। उनका पूरा चेहरा चादर की तरह सफेद था। पूरे दस कप पानी पीने के बाद ही उसे काफी अच्छा महसूस हुआ क्योंकि मसालेदार जलन कम हो गई थी। वह कमजोर होकर अध्ययन के कोने पर बैठ गया। उसके पूरे शरीर ने अपनी सारी ऊर्जा खो दी थी क्योंकि वह वहां लंगड़ा कर बैठा था। उसके कपड़े अस्तव्यस्त थे और उसका कॉलर थोड़ा खुला हुआ था। उसकी आंखों में आंसू के निशान तैर रहे थे क्योंकि वह उदास होकर अदिति को देख रहा था। क्या यह गेहूं की रात का फूल जहर है? उसने गुस्से से खौलते हुए पूछा। अदिति ने सिर हिलाया। तुमने पहले कुछ क्यों नहीं कहा? उसने विलाप किया। यहाँ तक कि अगर आप उसे पीट पीट कर मार देते हैं तो भी वह विश्वास नहीं करेगा कि जहर के संपर्क में आने पर उसे प्रतिक्रिया का पता नहीं चला। उसके शांत व्यवहार को देखने के बाद वह जान गया कि उसने इसकी उम्मीद की थी। इसमें कोई फर्क नहीं है। वह वहां एक कोने में बैठी उज्जवल और ताज़ा लग रही थी और सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि वह साफ थी। उसने चीनी मिट्टी की एक और छोटी बोतल निकाली और उसे खोल दिया। जब उसने अपने हाथों पर कुछ डाला तो एक ताजगी भरी खुशबू हवा में भर गई और उसने अपने हाथों को आपस में रगड़ा। ताजगी भरी खुशबू कमरे में भर गई और बदबू धीरे धीरे गायब हो गई। भले ही उसने उसे पहले से बताया था, फिर भी उसे उल्टी करनी पड़ी। क्या फर्क पड़ा? इसलिए उसने उसे बताने की जहमत नहीं उठाई। मोकियान युआन को लगा कि यहाँ इस लड़की के साथ उसका गठबंधन एक दोधारी तलवार है। वह अंततः अपने पिता और भाई के बजाय उसके हाथों मर सकता है। ओ, तुमने क्या खाया? अदिति ने बिना किसी अपराधबोध के उसका सामना किया क्योंकि उसने उससे बेपरवाह तरीके से पूछा। मोकियान युआन को एक पल के लिए अचंभित कर दिया गया, इससे पहले कि उसकी जानलेवा मंशा से भरी निगाहें मेज पर रखे जग पर पड़ी। उसने कुछ भी नहीं खाया, उसने केवल एक प्याला दाखमधु पिया था। किसी ने जेड अमृत जहर दिया। मोकियान युआन का चेहरा और भी पीला पड़ गया। न तो उन्हें अधिक भूख लगती थी और न ही उन्हें स्वादिष्ट व्यंजनों का सेवन करने में अधिक रुचि थी। उसे केवल जेड नेक्टर नामक शराब के इस राजा को पीने की आदत थी और वह हर दिन कुछ कप पीता था। हालांकि यह शराब कम मात्रा में पिया जाता था, लेकिन समय के साथ यह जमा होता गया। इंतजार। अदिति के भाव अचानक बदल गए। जेड अमृत, उसे यह शब्द इतना परिचित क्यों लगा?
मोकियान युआन को नहीं पता था कि वह क्या सोच रही थी। जैसा कि उन्होंने संक्षेप में बताया, यह पहले सम्राट की व्यक्तिगत रूप से बनाई गई बेशकीमती शराब है। यह शराब उन्होंने खुद बनाई थी। नुस्खा बेहद जटिल है। पहले सम्राट की मृत्यु के बाद मेरी माँ के अलावा कोई और नहीं था जो इसे बना सके। उसके गुजर जाने के बाद इस राज्य में कोई भी नहीं बचा था जो इसे पी सके, इसलिए केवल जेड अमृत ही बचा है जिसे मेरी माँ ने व्यक्तिगत रूप से पिया था। उसके गुजर जाने के बाद उन्हें यह दिया गया था कि वह अपनी माँ को याद करने के लिए हर रोज थोड़ी मात्रा में इस शराब को पीते थे। इस दुनिया में कौन इतना निर्दयी हो सकता है जो उसने छोड़ी हुई इस बेशकीमती राखी में जहर डाल दिया हो। मोकियान युआन ने अपनी मुट्ठियों को तब तक कसकर जकड़ रखा था जब तक वे सफेद नहीं हो गई। दिखाई देने वाली नसें बाहर निकली हुई देखी जा सकती थी क्योंकि उनकी आंखों में जानलेवा चमक थी। उसकी मां की याद में वह उसके लिए केवल एक ही चीज छोड़ गई थी। उन्होंने वास्तव में इसे इतनी नीच चीज से प्रदूषित कर दिया। उसे जरा सा भी संदेह नहीं होगा कि यह उसकी इस अनमोल स्मृति चिन्ह में है। आपके पास कितना जेड अमृत बचा है? अदिति की आंखों में हल्की चमक थी क्योंकि उसने शांति से उससे पूछा। कुछ बैरल बचे हैं, उसने दांत पीस लिए। मुझे लाओ, मुझे देखने दो। वह जल्दी से खड़ी हो गई क्योंकि छोटी काली बिल्ली जो अभी भी कालीन पर लुढ़क रही थी तुरंत रुक गई और पीछे पीछे हो ली। मोकियान युआन ने इस बात पर ज्यादा विचार नहीं किया कि वह क्यों जाना चाहती थी क्योंकि वह उसे तहखाने में ले आया था। रास्ते में वह यह कहते हुए भोजन पर कुछ दोष डालना नहीं भूले कि सामग्री ताज़ा नहीं थी और जून के परिवार मिस्सी ने इसे खाने के बाद असहज महसूस किया। सारा दोष उसी पर मढ़ देना इतना हास्यास्पद था कि अदिति ने उसकी आंखों में एक ठंडी चमक के साथ अविश्वसनीय रूप से देखा। मोकियान युआन अपनी पीठ से आने वाली जानलेवा ठंडी निगाहों को महसूस कर सकता था और उसने स्रोत को देखने के लिए मुड़ने की हिम्मत नहीं की क्योंकि वह जल्दी से उसे वाइन सेलर में ले आया। तहखाने में पांच विशाल बैरल थे, चार को कसकर सील कर दिया गया था क्योंकि एक को उसके दैनिक उपभोग के लिए अस्थायी रूप से सील कर दिया गया था। पूरे क्यूई राज्य में केवल ये पांच बैरल जेड नेक्टर बचा है, उसने उनमें गर्व के संकेत के साथ कहा। शराब के इन बैरलों को देखते हुए उसे अतीत की याद आ गई जब वह इन बैरलों से केवल आधी ऊंचाई का था और बगल में बैठा अपनी मां को अविभाजित ध्यान से इस शराब को पीते हुए देख रहा था। आज उसकी मां नहीं रही, उसके पास केवल शराब बची थी। अदिति ने अपनी छोटी उंगली उस बैरल में डाल दी जो उसके दैनिक उपभोग के लिए उपयोग किया जाता था। उसने इसे सूंघ लिया और वह गेहूं के रात के फूल के जहर के निशान के बिना एक पूर्ण शराब की अत्यधिक जटिल गंध को सूंघ सकती थी। ये वाइन उपभोग करने के लिए सुरक्षित है। जहर केवल आपके उपभोग से पहले दिया जाता है क्योंकि यह बहुत लंबे समय तक उजागर होने पर इसकी प्रभावशीलता खो देता है। शुरू से ही अदिति की नजर ने जेड नेक्टर के उन पांच बैरलों को एक बार भी नहीं छोड़ा। वास्तव में मोकियान युआन के चेहरे पर चमक आ गई। क्या वह अभी भी अपनी मां की व्यक्तिगत रूप से बनाई गई शराब रख सकता था?
जून वुनशी ने सिर हिलाया, अकेलेपन का एक निशान उसकी आंखों में झलक रहा था। वह अपने नन्हे कमल के उत्साह को महसूस कर सकती थी और वह जानती थी कि यही वह जेड अमृत है जिसकी उसे तलाश थी। उसने आखिरकार जेड अमृत पाया था। यह शराब मुझे कुछ चाहिए, उसने तुरंत सबसे सीधे तरीके से उससे पूछा। मोकियान युआन ने जवाब देने से पहले एक पल के लिए आश्चर्य किया, तुम नाबालिग हो, तुम पी भी नहीं सकते। अदिति ने शांति से उत्तर दिया, दवा बनाने के लिए। सामान्य लोगों के लिए जेड नेक्टर की एक बूंद को केवल एक सपने के रूप में माना जा सकता है, यहाँ तक कि शाही परिवार के भीतर भी केवल मोकियान युआन और सम्राट के पास इस विशेषाधिकार तक पहुंच थी। मो जुआन भी फी केवल चुपचाप बैठकर उन्हें इसे पीते हुए देख सकता था। कियान युआन के लिए गहरा अर्थ था, यह उनकी मां की एक अनमोल स्मृति थी। अदिति इस शराब का इस्तेमाल दवा बनाने के लिए करना चाहती थी, जिससे मोकियान युआन हैरान रह गया। इसे दवा के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। इस शराब को हर रोज पीने का एकमात्र कारण यह था कि वह अपनी मां को याद करता था, इसलिए नहीं कि वह शराब का शौकीन था। अब यदि अपराधी को पता चल जाता कि उसने इसके स्रोत का पता लगा लिया है, तो वे अन्य तरीकों का उपयोग करेंगे। उन्हें सतर्क करने के बजाय उसे एक और तरीका इस्तेमाल करना होगा। ठीक है, आपके पास कुछ हो सकता है, उन्होंने अपना फैसला कर लिया था। मैं तुम्हें शराब केवल इसलिए देने जा रहा हूं क्योंकि मैं एक नया स्रोत खोजने के लिए उस सब से दोबारा नहीं गुजरना चाहता। बस उस दुखद प्रतिक्रिया के बारे में सोचा, उसे एक बार फिर घुटन महसूस हुई। कैसे उसकी इज्जत एक पल में चूर-चूर हो गई जब उसने पूरी मेज पर उल्टी कर दी थी। पीछे मुड़कर सोचने से उसे भी थोड़ी बेचैनी महसूस हुई क्योंकि उसका चेहरा पीला पड़ गया था। अदिति जानती थी कि यह अवसर मिलना कठिन था। इतनी कीमती वस्तु जो उसकी खेती को शुरू कर सकती थी, बस उसके सामने थी। क्या स्वर्गीय वसंत? कौन जानता था कि क्या वह इस जीवन में कभी मिल पाएगी। जब भी मैं आपसे मिलने आऊं तो कृपया मेरे लिए एक छोटा जग तैयार करें। अदिति ने शांत रहने और इसे सावधानी से करने का फैसला किया। वैसे भी शराब यहाँ थी और वह हर बार जब वह जाती तो उससे ले सकती थी। इसके लिए उसकी आपूर्ति सुनिश्चित कर ली गई है। ओ, लेकिन अगर उन्होंने शराब में जहर मिला दिया तो उसने उसकी ओर व्यंग्य से देखा। अगर जहरीली शराब है तो वह उससे दवा कैसे बना सकती है? चिंता की कोई बात नहीं है, उसने आत्मविश्वास से उत्तर दिया। मोकियान युआन ने सोचा, अपराधी उसे इसमें नहीं घसीटना चाहेगा, ऐसा न हो कि वह इसमें उलझ जाए जो लिन पैलेस को इसमें खींच ले। अगर उन्हें पता होता कि यह उनके लिए है तो वे इसे जहर नहीं देते। ठीक है, मैं इसे तुम्हारे लिए तैयार करूंगा। उन्होंने फैसला किया कि वह इस कदम से कदम मिलाकर निपटेंगे। वह उन्हें बताएगा कि यह शराब उसके लिए एक उपहार थी। वह यह सोचकर काम उठा कि उसे यह भी पता नहीं था कि उसे अपने ही क्वार्टर में जहर दिया गया था और इसका मतलब है कि वह बस एक पिंजरे में रह रहा था जहां ज्यादातर चीजें उसके नियंत्रण में नहीं थी। उसे देख रहे नौकर भी सहयोगी है। जब वह दिन आएगा तो वह दांत के बदले दांत और लोहू के बदले लोहू का बदला देगा।
जहर के स्रोत का पता लगाने के बाद उन्हें राहत मिली। अब वह वापस लड़ना शुरू कर सकता था। वह इस बात के लिए भी शुक्रगुजार था कि अदिति ने उसे ठीक होने में मदद करने के लिए कुछ गोलियां छोड़ दी थी। उसे पूरी तरह से ठीक करने और उसे फिर से गुलाबी रंग में लाने के लिए समय सार का था। उसने उसके लिए एक कमल का बीज भी अलग रखा था, लेकिन उसे तब तक इंतजार करना पड़ा जब तक कि उसका शरीर बेहतर स्थिति में नहीं आ गया, जिसके बाद वह उसे अपनी पूरी क्षमता से अपने पूरे शरीर को कंडीशन करने देती थी। जो लोग उसके लिए उपयोगी थे, उनके प्रति वह काफी उदार थी। मोकियान युआन ने उसे दी गई बोतलों को स्वीकार कर लिया। वह गहराई से जानता था कि वह उसे बचाने के लिए कोई प्रयास नहीं छोड़ सकती थी, हालांकि वह उसे निपटाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ सकती थी। जब अदिति उसे विभिन्न दवाओं के बारे में सभी निर्देश दे चुकी थी, तो उसने व्यक्तिगत रूप से जेड अमृत का एक छोटा जग तैयार किया था और उसके साथ उसकी गाड़ी तक चला गया था। वह उस जगह पर डटा रहा, भले ही गाड़ी बहुत पहले उसकी आंखों से ओझल हो गई थी। काफी देर तक वहीं खड़े रहने के कारण उसने एक बड़ी सांस ली। उसने ऊपर नीले आकाश की ओर देखा, वह प्रफुल्लित महसूस कर रहा था। माँ, मुझे एक अविश्वसनीय सहयोगी मिली है। नौकरों के एक समूह ने एक जटिल अभिव्यक्ति के साथ उसकी ओर देखा और मुस्कुराते हुए मोकियान युआन को खुशी से आकाश में घूरते हुए देखा। उस पर ऐसी अभिव्यक्ति देखने का मतलब क्या यह था कि वह वास्तव में उस अत्याचारी के लिए पागल हो गया था? अदिति ने सोचा नहीं था कि इस तरह की हरकत से इतना बड़ा बवाल मच जाएगा। आधे दिन में ही गपशप का एक नया दौर चल पड़ा। लिन पैलेस की अदिति को दूसरे राजकुमार ने हाल ही में छोड़ दिया था। हालांकि क्राउन प्रिंस के जन्मदिन के भोज के दौरान उसने मोकियान युआन पर अपने पंजे लगाए थे और उसे बहकाया था। आज सुबह सुबह क्राउन प्रिंस ने सम्राट से अपने आवास में उनसे मिलने की अनुमति मांगी थी। आधे दिन के लिए वे दोनों कमरे में बंद थे, एक अकेली लड़की और एक अकेला लड़का। उसके जाने से पहले क्राउन प्रिंस ने व्यक्तिगत रूप से उसे उपहार के रूप में अपना बेशकीमती जेड नेक्टर भी दिया। इससे भी ज्यादा चौंकाने वाली बात यह थी कि वह खुद ही उसे गाड़ी तक ले गया था और उसके जाने के बाद वह उसी जगह पर काफी देर तक खड़ा रहा और देखता रहा और वह पूरे समय मुस्कुराता रहा। इन सब का क्या मतलब था? इंपीरियल सिटी के भीतर यह खबर जंगल की आग की तरह फैल गई। महामहिम के केवल दो बेटे हैं। सबसे बड़ा क्राउन प्रिंस मोकियान युआन था, सबसे छोटा बेटा मो जुआन था। फी क्राउन प्रिंस की प्रतिष्ठा दूसरे राजकुमार से कहीं अधिक थी। हालांकि रानी की मृत्यु के साथ क्राउन प्रिंस, जो अपने असाधारण स्वभाव और बुद्धिमत्ता के लिए जाने जाते थे, अचानक बदल गए थे। वह न केवल सनकी हो गया था, उसकी कृपा भी फिसल गई थी। उनका तौर तरीका 180 डिग्री घूम चुका था। उनकी प्रतिष्ठा में गिरावट आई और अब लोगों को भी वर्तमान क्राउन प्रिंस और दूसरे प्रिंस की तुलना करना मुश्किल हो गया। जुआन से नहीं हारे इस पहलू में फी। हालांकि उनके सनकी स्वभाव की वजह से लोग उनसे दूर ही रहते थे। दूसरी ओर मोजुआन फेई सक्रिय रूप से नागरिकों के साथ काफी बार बातचीत कर रहे थे क्योंकि उन्होंने धीरे धीरे समर्थन हासिल किया। अदिति के लिए बात की थी। अन्य लोगों ने सोचा कि उन्होंने जो किया वह अवांछित था और इसने उनकी छवि को और भी खराब कर दिया।
आज क्राउन प्रिंस को एक मनमौजी चरित्र के रूप में जाना जाता था और अत्याचारी अदिति के साथ जोड़ी बनाकर लोग हैरान रह गए। यह जोड़ा कई बार नहीं मिला था, वास्तव में वे केवल दो बार मिले थे और दोनों उसके जन्मदिन के भोज में थे। पहले भोज में अदिति की निगाहें दूसरे राजकुमार पर टिकी थी और उसने अपने परिवार की हैसियत का इस्तेमाल करते हुए उससे सगाई कर ली। दूसरे भोज में दूसरे राजकुमार के साथ उसकी सगाई के तुरंत बाद ही भंग हो गया था। उसने इतनी जल्दी एक और लक्ष्य पाया था। कुछ समय के लिए अदिति के तुच्छ स्वभाव की अफवाहें तेजी से फैली और कई लोगों ने मोकियान युआन के अपने भाई के पुराने जूते उठाने के संस्करण के साथ जाना। कुछ लोगों ने मोकियान युआन का मजाक उड़ाया और कहा कि उसके पास आंखें हैं, लेकिन वह अंधा है। कुछ नए परिपूर्ण कचरा जोड़े पर हंसे। किसी भी तरह से कुछ ही घंटों में विभिन्न संस्करण चर्चाओं में दौड़ रहे थे क्योंकि सड़क पर हर कोई इसके बारे में बात कर रहा था। जब अमाया ने अदिति को शराब का जग ले जाते देखा तो उसका चेहरा एकदम काला पड़ गया। मोकियान युआन के अचानक निमंत्रण के साथ इससे दूसरों को गलतफहमी हुई होगी और अब उन्होंने वास्तव में उसे अपना कीमती खजाना जेड नेक्टर उपहार में दिया है। किसी को यह जानना था कि क्राउन प्रिंस ने इस जेड अमृत को कितना संजोया था, भले ही सम्राट इसे पीना चाहता था, अनिच्छा उसके चेहरे पर लिखी गई थी। मोजुआन के पिछले जन्मदिन के भोज में भी एक घटना हुई थी। फी ने इसका एक छोटा प्याला पी लिया था। मोकियान युआन ने उसे इसके लिए कड़ी फटकार लगाई थी। तब से हर कोई जानता था कि यह कीमती शराब केवल उसके लिए ही थी। अदिति को अपने कीमती जेड अमृत में से कुछ दिया, इसके अलावा उसका एक पूरा जग। इसे कोई कैसे समझा सकता है? अमाया की जुबान पर एक लाख एक सवाल थे, लेकिन जब उसने अदिति की चमकदार आंखों को देखा तो उसने जो कुछ भी पूछना चाहा वापस निगल लिया। जुआन ने धमकाया था फी, क्या उसका ध्यान हटाने के लिए किसी का होना अच्छा नहीं था? जुआन के लिए अदिति के जीवन से फी की परछाई गायब होने के लिए अमाया और जुन क्विंग दोनों ने कुछ भी नहीं कहने का फैसला किया। अदिति उन निष्कर्षों से बेखबर थी जो उसके इर्द गिर्द घूम रहे थे। उसने कभी नहीं सोचा होगा कि मात्र एक शराब से सभी तरह के निष्कर्ष गलत निकलेंगे। दूसरों की नजरों में वह पहले ही मोकियान युआन के साथ जोड़ी बना चुकी थी। चूंकि वह आखिरकार कुछ जेड नेक्टर पाने में कामयाब रही, इसलिए वह शुरू करने के लिए इंतजार नहीं कर सकी और जल्दी से अपने कमरे में वापस चली गई। जैसे ही वह अपने कमरे में दाखिल हुई और दरवाजे बंद किए, उसने तुरंत लिटिल लोटस को बाहर बुलाया। शराब की बोतल को घूरते हुए एक छोटा सा नंगे पैर छोटा कमल दिखाई दिया। जैसे ही वह मेज पर झुका, वह लालच से उसे देख रहा था और उसके मुंह के पास कुछ लार लटक रही थी। गहरी सांस लेते हुए उनकी आंखें चमकीली थी। आहा, अच्छी खुशबू आ रही है। लिटिल लोटस ने उस शराब को देखा जिसे वह कई बार बाहर निकालता था। सुंदर स्पार्कलिंग तरल पर आंखें ठीक कर दी जाती थी, जैसे कि उसके छोटे हाथ बाहर निकलते थे। अदिति ने उत्सुक नन्हे कमल की ओर अपनी चमकती आंखों से देखा, क्या तुम इसे विकसित करने के लिए भी उपयोग कर सकते हो?
नन्हा कमल एक क्षण के लिए झिझका, इससे पहले कि उसने कुछ घूंट लिया और उत्साह से अपना सिर हिलाया। अदिति ने उसकी ओर देखा और उसने तुरंत अपने छोटे छोटे हाथ पीछे खींच लिए। कियान युआन के लिए एक कमल के बीज को अलग रखने के बाद अदिति के पास केवल एक कमल का बीज बचा था क्योंकि उसने लापरवाही से इसे अपनी हथेलियों में घुमाया और एक उथला सिरेमिक बेसिन लिया जो कमल उगाने के लिए उपयुक्त था। उसने धीरे से इसमें जेड अमृत डाला क्योंकि सुगंध हवा भर गई थी, यहाँ तक कि एक झटके के साथ यह अनैच्छिक रूप से एक घूंट नीचे कर सकता था क्योंकि तरल बेसिन में प्रवेश करता था और कोमल लहरें बनती थी। नन्हा लोटस आधे खुले मुंह से उसकी हरकतों को ध्यान से देखता रहा क्योंकि लार उसके मुंह के किनारे से टपक रही थी। छोटी काली बिल्ली मेज पर लेटी हुई थी, कमल के बेसिन के खिलाफ झुकी हुई थी क्योंकि यह धीरे धीरे अपने पंजे चाट रही थी, जानबूझकर अपने तेज पंजे को उजागर कर रही थी क्योंकि यह लिटिल लोटस को अपनी आंखों में एक चमक के साथ घूर रही थी। नन्हा कमल तुरंत पीछे हट गया और उसने जल्दी से एक हाथ से लार को पोंछ दिया। पुस्तक के अनुसार हिम कमल की खेती करने के लिए तापमान पर ध्यान देना पड़ता था और हिम कमल की खेती करने के लिए जेड नेक्टर के तापमान का इष्टतम तापमान ठंडा होना पड़ता था। अदिति ने सावधानी से तापमान की जांच की और अपनी उंगलियों को अंदर डाला, जिसके बाद उन्होंने कमल के बीज को अंदर रखा। जैसे ही कमल के बीज को जेड अमृत में रखा गया, कमल और शराब की सुगंध हवा में व्याप्त हो गई और जल्द ही चमत्कारिक सुगंध पूरे कमरे में भर गई। नन्हे कमल का चेहरा महक से ही लाल हो गया था क्योंकि उसकी आंखें और अधिक चमक उठी थी। अदिति बहुत देर तक शराब में कमल के बीज को देखती रही, लेकिन उसने पाया कि सुगंध के अलावा कोई और प्रतिक्रिया नहीं हुई जो हर पल समृद्ध हो रही थी। सूंघने की उसकी संवेदनशील भावना के बावजूद उसने पाया कि यह सुगंध उसे असहज महसूस नहीं कराती थी, बल्कि यह बहुत स्फूर्तिदायक और ताज़ा थी। उसे लगा जैसे उसे अच्छी तरह से साफ किया जा रहा है और ऐसा महसूस हुआ जैसे वह एक गर्म पानी के झरने में भीग रही थी क्योंकि उसका सारा तनाव और तनाव दूर हो गया था। इसने इस साधना पद्धति के लिए उसके मन में जो भी आशंकाएं थी वे भी दूर हो गई क्योंकि उसने महसूस किया कि उसका हृदय शांत और शांत महसूस कर रहा था। हालांकि वह नहीं जानती थी कि आध्यात्मिक ऊर्जा क्या होती है, इस सुगंध के नीचे वह स्पष्ट रूप से अपने मध्याह्न में हवा की एक गर्म लहर को महसूस कर सकती थी। क्या यह इस संसार की आध्यात्मिक ऊर्जा हो सकती है? टेबल के पास बैठी अदिति की आंखें चमक उठीं। इस पल का आनंद लेते हुए उसने शांति से सांस ली। हालांकि सामग्री को खोजना कठिन था, प्रभाव बहुत प्रभावी थे। हालांकि वह नहीं जानती थी कि जेड अमृत का यह जग इस बीज को विकसित करने के लिए पर्याप्त था या नहीं। मोकियान युआन के पास केवल कुछ और बैरल बचे थे। अगर इसे बहुत जल्दी खा लिया गया तो वह वास्तव में नहीं जानती थी कि उसे नई आपूर्ति कहाँ मिल सकती है। क्यूई राज्य में और अधिक खोजने की संभावना शून्य के करीब थी। पहली बार आध्यात्मिक ऊर्जा को अवशोषित करना एक अवर्णनीय भावना थी, कुछ गर्म लेकिन जैसे कि कोई कोमल चीज उसे उसी समय गले लगा रही थी जब वह धीरे धीरे उसके शरीर के साथ जुड़ गई। उसने धीरे से अपनी आंखें बंद कर ली। अदिति को समय का पता नहीं चला क्योंकि वह चुपचाप बैठी आध्यात्मिक ऊर्जा को अवशोषित कर रही थी।
जल्द ही बाहर अंधेरा हो गया क्योंकि चांदी की चांदनी खिड़कियों से बहने लगी। कितनी अच्छी महक है। अदिति ने अपना सिर उठाया और इससे पहले कि वह मुड़ पाती, उसे पीछे से एक मजबूत हाथ की जोड़ी ने दबंग तरीके से गले लगा लिया। आप लगभग त्वचा और हड्डियां हैं और आप अभी भी शराब पीना चाहते हैं। पीछे से एक चढ़ाने वाली आवाज सुनाई दी जैसे ही जून वू याओ ने अपने आलिंगन में लड़की को धीरे से देखा। इससे पहले कि वह कमरे में प्रवेश करता, उसने इस समृद्ध सुगंध की एक सांस ली थी। यह एक परिचित सुगंध के साथ मिश्रित थी। यह परिचित सुगंध उस कमल की सुगंध से थी जो अदिति ने अपने ऊपर धारण की थी। यह बहुत अच्छी मादक गंध थी। उसने अपना सिर उठाया और एक उदासीन तरीके से उसकी ओर देखा। ऐसा लगता है कि वह उसके स्नेह के प्रदर्शन की आदी हो रही थी, हालांकि उसका कुछ हिस्सा अनिच्छुक था, लेकिन यह वास्तव में उसे प्रभावित नहीं करता था, इसलिए उसे इसकी बहुत परवाह नहीं थी। वह उसके साथ बहस करने में बहुत अधिक प्रयास नहीं करना चाहती थी, इसलिए उसने इसे लाने की जहमत नहीं उठाई। वह उसकी तरफ चला गया और बैठते ही उसे ऊपर उठा लिया, उसे अपनी गोद में रख लिया और पीछे से उसे गले लगाना जारी रखा। तो उस मुखियान युआन वाले ने तुम्हें यह दिया। हालांकि वह मुस्कुरा रहा था, लेकिन वह उसकी आंखों तक पहुंचने में असफल रहा क्योंकि एक ठंडी जानलेवा चमक देखी जा सकती थी क्योंकि उसने शराब को नाराजगी से देखा था। उसके जवाब की प्रतीक्षा न करते हुए उसने अपनी भौहें ऊपर उठाते हुए शराब का जार उठाया और उस पर एक नजर डाली और जार को करीब लाया। यह शराब तेरे मुंह के योग्य नहीं है। यह कहने के बाद उसने अपनी कलाई घुमाई और सारी शराब उड़ेलने का प्रयास किया। अदिति ने अपनी आंखें सिकोड़ ली क्योंकि उसने उसे रोकने के लिए ठंडेपन से उसकी ओर देखा, हालांकि उस पर उसकी पकड़ बहुत मजबूत थी क्योंकि उसने उसे मजबूती से पकड़ रखा था क्योंकि उसने उसे एक हाथ से कसकर गले लगाया था, जिससे वह असहाय हो गई थी। इसे मुझे दे दो, इसे वापस रखें, वह उबल पड़ी। जून वू याओ ने एक कामुक मुस्कराहट के साथ उसकी ओर देखा, क्रोध का लेश मात्र भी नहीं देखा जा सकता था। अदिति, नाराज मत हो, अगर तुम्हें शराब पसंद है तो मैं तुम्हें अच्छी शराब खोजने में मदद कर सकता हूँ। तुम ऐसा कचरा कैसे पी सकती हो? इसे वापस रखें, वह उसे खतरनाक नजरों से देखती थी। जून वू याओ बिना हिलेडुले उसे देखकर मुस्कुराता रहा और उसकी गहरी काली आंखों में बैंगनी रंग का हल्का सा आभास झलक रहा था। ले चलो, माई मास्टर को जाने दो, बगल से एक अश्रुपूरित आवाज आई। दीवार के कोने पर लिटिल लोटस खड़ा था। उसकी आंखें एक भ्रमित अभिव्यक्ति और थोड़ा लाल चेहरे के साथ स्थिति को देख रही थी। उसका छोटा शरीर दीवार पर टिका हुआ था क्योंकि उसके पैर थोड़े लड़खड़ा रहे थे। यह है, जून वू याओ ने रुचि के साथ अपनी भौहें उठाईं। अदिति उदास थी। लिटिल लोटस अभी भी अपने भौतिक रूप में था। जून वू याओ की अचानक उपस्थिति के साथ लिटिल लोटस अभी भी आसपास ही रहा। जून वू याओ के लिए लिटिल लोटस की पहचान खोजना बच्चों का खेल होगा। ओह, मैंने सोचा था कि काली बिल्ली आपकी संविदात्मक भावना थी। अच्छी तरह से चीजों को देखकर लगता है कि मुझे यह गलत लगा। उसने अदिति को देखते ही अपना सिर नीचे कर लिया। उसके होंठ ऊपर की ओर मुड़े हुए थे। यो तुम।
यदि आप मेरे स्वामी को जाने नहीं देते हैं तो मुझे अपने प्रति असभ्य होने का दोष न दें। नन्हे लोटस ने अपने छोटे छोटे फूले हुए गालों को फुला लिया, बिल्कुल मनमोहक लग रहा था। छोटी काली बिल्ली जो मेज पर चुपचाप बैठी थी, उसने अपनी आंखों को ढकने के लिए अपना पंजा उठा लिया। ऐसा नहीं था कि वह बहुत कमजोर था, बल्कि उसका दुश्मन बहुत मजबूत था। वह छोटा मूर्ख मरा हुआ अच्छा था। ओह, जून वू याओ ने उस छोटे लड़के को ठंडेपन से देखा और उसने अपनी उंगली को थोड़ा ऊपर उठाया और काली रोशनी की एक फ्लैश उसके माथे पर लिटिल लोटस से टकराई। आउच! अपने माथे से तेज दर्द महसूस करते हुए नन्हा कमल दर्द से कराहते हुए जमीन पर गिर गया। मैं अदिति से बात कर रहा हूँ, हमें बीच में टोकने की तुम्हारी जगह कब थी? जून वू याओ हल्के से हंसे जैसे कि कुछ भी नहीं हुआ हो और जैसे ही वह अदिति की ओर मुड़े, उसके होठों के मुड़ जाने से वह दंग रह गया। ठंडे जानलेवा इरादे से भरी एक जोड़ी आंखें उसे घूर रही थी। वह अभी भी उसके आलिंगन में बंधी हुई थी, लेकिन एक हाथ में उसके गले में कई सुइयां थी। मुझे आपकी बकवास के साथ खेलने का कोई मूड नहीं है। मुझे परेशान करना बंद करो। उसने उसे बर्फीली निगाहों से देखा। उसने आमतौर पर परेशान नहीं किया कि उसने क्या किया, लेकिन अगर वह उसे परेशान करता है तो वह उसके साथ बिल्कुल भी विनम्र नहीं होगी। जून वू याओ उसकी अचानक हरकतों से हैरान था। उसकी ठंडी आंखें फीकी पड़ गई। वह उन सुइयों के बारे में परेशान नहीं दिख रहा था क्योंकि उसने अपनी दबी हुई हंसी को रोकने की कोशिश की थी। यह लड़की बहुत दिलचस्प थी। उसने अपने नुकीले दांतों को ऐसे ही उजागर कर दिया। अदिति ने उन सुइयों को कई बिंदुओं पर रखा। हालांकि वह उसे मार नहीं सकती थी, लेकिन वह उसे इतनी आसानी से जाने भी नहीं देती थी। जून वू याओ ने अपने शरीर को नीचे किया और सुइयों में झुक गए क्योंकि वे उसकी त्वचा के माध्यम से चुभ गए और उसके गले में चमकीला लाल रक्त बह निकला, जिससे उसके हाथ लाल हो गए। इस सब के बावजूद उसकी आंखों में घबराहट का लेशमात्र भी निशान नहीं था। यह मेरी गलती थी, मुझे आपको परेशान नहीं करना चाहिए था। आप मुझे कैसे सजा देना चाहते हैं? मैं यह सब आप पर छोड़ता हूँ। हालांकि चारों सुइयां उसके गले में चुभ गई थी और सुर्ख लाल रक्त बह रहा था, फिर भी उसने विनती के भाव के साथ उसे एक नम्र मुस्कान दी। इसे वापस रखें। वह ठंड से पीछे हट गई। जून वू याओ ने गहरी सांस ली और शराब का जग वापस टेबल पर रख दिया। अदिति, मैं गलत था। अगर तुम चाहो तो इस कचरे को अस्थायी रूप से खेलने के लिए रख सकते हो, लेकिन याद रखना कि तुम इसे पी नहीं सकते। शराब की मात्रा बहुत मजबूत है और यह तुम्हारे गले को चोट पहुंचाएगा। मैं एक अच्छा ढूंढ कर लाता हूँ, यह तुम्हारे लिए कल। गले पर घाव को पूरी तरह से नजरअंदाज करते हुए उसने गुस्से में उसे मनाने की कोशिश करते हुए धीरे से कहा, मुझे कुछ नहीं चाहिए, उसने सूंघा। जून वू याओ ने उसे और अधिक मजबूर नहीं किया क्योंकि उसने देखा कि वह अभी भी परेशान थी। जैसे ही लिटिल लोटस के माथे पर लगी काली वस्तु वापस उनके हाथों में चली गई, उसने अपना हाथ उठाया और अपनी उंगली को पकड़ लिया। मैं केवल मजाक कर रहा था, मैं वास्तव में उसे चोट पहुंचाने का मतलब नहीं था। वह आपकी संविदात्मक आत्मा है, मैं उसे कैसे मार सकता हूँ?
उसने उसे खुश करने की कोशिश की और उसे एक आकर्षक मुस्कान दी। नन्हा कमल धीरे धीरे घबराकर खड़ा हो गया। माथे पर वह झटका इतना दर्दनाक था कि उसे लगा जैसे उसकी आत्मा कभी भी चकनाचूर हो जाएगी। यह पहली बार था जब उन्होंने इस तरह के दर्द का अनुभव किया था। आमतौर पर मनुष्यों द्वारा की गई चोटों ने उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा को समाप्त कर दिया था। वे मनुष्यों के हमलों से कोई दर्द महसूस नहीं कर सकते थे, लेकिन इस बार दर्द इतना तीव्र था। उसने जून वू याओ को एक डर के साथ देखा। यह रहस्यमय आदमी बहुत भयानक था। आप यहाँ आओ, जून वू याओ ने अपनी उंगलियों को झुकाया और लिटिल लोटस को इशारा किया। नन्हा कमल हैरान रह गया क्योंकि वह वहाँ खड़ा था, सहमा हुआ था। मैंने केवल आपको थोड़ा सा छेड़ा है, इतना डरने की जरूरत नहीं है। यहाँ, यह आपके लिए है, इसे मुआवजे के रूप में ले। जून वू याओ ने एक गहरे हरे मनके को उछाला और कांपते हुए लिटिल लोटस ने उसे पकड़ लिया। जून वू याओ ने अदिति को धीरे से देखा। अब क्या आप अभी भी नाराज हैं? आप गुस्सा हो रहे हैं, अदिति ने पीछे मुड़कर देखा। आपके शब्द बहुत आहत करने वाले हैं, जून वू याओ ने थोड़ी भौहें चढ़ाते हुए व्यथित स्वर में जवाब दिया। अगर आपको चोट लगना पसंद है तो मेरे पास यहाँ एक सौ आठ सुइयां हैं, उसने उसे बर्फीले ढंग से देखा। जून वू याओ खिलखिलाकर हंसा और उसने उसके हाथों को अपने होठों तक खींच लिया और उसे चूम लिया। अगर यह आपको खुश करता है, भले ही यह उससे दस गुना हो, तो मैं तैयार हूँ। अदिति ने उनकी टिप्पणियों पर भौहें चढ़ाईं। उन्होंने हताश लोगों के अपने उचित हिस्से को देखा था, हालांकि ऐसा एक स्वपीड़क वह पहली बार था। जब तक आप मुझे परेशान नहीं करते तब तक मैं खुश रहूंगा, उसने प्रतिवाद किया। अगर उसने उसकी संविदात्मक भावना और उसके जेड अमृत को फिर से छूने की हिम्मत की तो वह उन सौ आठ सुइयों का उपयोग करने के लिए तैयार होगी। मैं आपको परेशान नहीं करूंगा, लेकिन मैं आपका साथ नहीं छोड़ सकता, उसने कमजोर मुस्कान के साथ कहा। उसने उसकी ओर देखा और आगे कुछ नहीं बोली और खड़ी हो गई। इस बार उसने उसे रिहा करते हुए उसे रोकने की हिम्मत नहीं की। तुम्हें खून की गंध आती है, आप अब जा सकते हैं। अदिति को उसके खून से सने हाथों पर और साथ ही कमरे में भरे हुए ताज़ा खून की तेज बदबू से सिहर उठी। शराब और कमल की सुगंध के साथ ताज़ा रक्त मिश्रित होने के कारण इसने उसे बहुत असहज कर दिया। उसे अब नहाने और अपनी नाक पर हमला करने वाली इस भयानक गंध से छुटकारा पाने की जरूरत थी। जून वू याओ बेप्सी से उठ खड़ा हुआ क्योंकि उसने अदिति को मायूसी से देखा जो उससे बच रही थी। उसने अपनी गर्दन को छुआ क्योंकि लाल रक्त का निशान उसके हाथ में बह गया था। वह इससे बिल्कुल भी परेशान नहीं लग रहा था। ऐसा लगता है कि यह फिर से मेरी गलती है। आपको इस घृणित गंध को सूंघने देता है। मैं पहले निकल जाऊंगा। जैसे ही उसने एक हल्की सी आह भरी, वह मुड़ा और तुरंत बाद कमरे से बाहर निकल गया। उसके कमरे से बाहर आने के बाद उसकी मुस्कान फीकी पड़ गई क्योंकि उसकी उंगलियां उसके गले को छू रही थी जैसे एक फीकी काली रोशनी चमक रही थी और चारों सुइयां उसके गले से निकलकर उसके हाथों पर गिर गई। मेरे नाथ, जैसे ही वह जून वू याओ की ओर से प्रकट हुआ, एक परछाई चमकी और एक आदमी का सिलहुट एक घुटने पर गिरा। तुम्हें चोट लगी है, खून की गंध थी और छाया हैरान थी कि स्रोत उसके भगवान से था। ऐसे स्थान पर वास्तव में कोई अपने पूज्य भगवान को चोट पहुंचा सकता है। आहत, यह आहत होने के रूप में गिना जाना है।
उसने अपने खून से सने हाथों पर लगी चार सुइयों को देखा। उसकी आंखों में अब काले रंग का कोई निशान नहीं था क्योंकि गहरा बैंगनी रंग सामने आ गया था। लेकिन यह लड़की के छोटे छोटे दांतों के निशान थे, इसलिए उसे इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। क्या आपको वह व्यक्ति मिल गया है जिसके लिए मैंने पूछा था? जून वुयाओ ने ठंडेपन से पूछा। सब कुछ तैयार किया गया है। आह, बूढ़ों का वह समूह मुझे वहां फंसाना चाहता है। वे वास्तव में सपने देखना जानते हैं। मैं उस दिन के लिए उन्हें उचित रूप से चुकाना सुनिश्चित करूंगा। अपने हाथ में सुइयों को देखते ही उसके होंठ ऊपर की ओर मुड़ गए। उनकी आंखों में चमक थी। उसने कभी भी उसकी ओर से किसी अस्वीकृति का अनुभव नहीं किया था और न ही उसने पहले कोई लड़ाई लड़ी थी। हालांकि आज उसने उसके आमतौर पर ठंडे और अभिव्यक्तिहीन चेहरे पर एक अलग अभिव्यक्ति देखी थी। उसकी आंखों में वह रूप अनमोल था, इस दुनिया के किसी भी रत्न से अधिक कीमती। वह वास्तव में उन आंखों को चाहता था। हालांकि अगर वे उसे छोड़ देते तो वे उसकी सुंदरता खो देते। वे आंखें वास्तव में उसके लिए थी, वे उसे पूरी तरह से अनुकूल थी और केवल वह ही उसकी सुंदरता को खींच सकती थी। वे मूर्ख आपके प्रतिद्वंद्वियों के लायक कैसे हो सकते हैं? छाया फुसफुसाई, उसकी आवाज प्रशंसा और पूजा से भरी थी। उन्हें थोड़ी देर के लिए हंसने और आनंद लेने दें, जब मैं उन्हें कुचल दूंगा, यह उस तरह से और अधिक दिलचस्प होगा। वे जितना ऊपर चढ़ते हैं उतनी ही मुश्किल से गिरते हैं। जून वू याओ ने अपनी ठंडी आंखें सिकोड़ ली। हाँ, छाया ने उत्साह से उत्तर दिया। इस बार मैं यहाँ रहूंगा। अगर आपके पास कोई संदेश है तो इसे सीधे यहाँ भेजें, जून वू याओ ने आदेश दिया। यह अधीनस्थ पालन करता है। अरे हाँ, एक बात और, जून वू याओ ने अचानक कुछ सोचा। कल वापस जाओ और जेड मून का एक जार वापस लाओ। छाया एक पल के लिए हैरान रह गई। हालांकि वह नहीं जानता था कि उसके स्वामी ने शराब के लिए अनुरोध क्यों किया था। उसने तुरंत उत्तर दिया, हाँ। जेड अमृत। क्या यह था? जून वू याओ ने अपनी आंखें सिकोड़ ली क्योंकि उसके जानलेवा इरादे ने उसके चारों ओर भर दिया। उस दखल देने वाले क्राउन प्रिंस को हमेशा के लिए गायब करने के लिए उसे महल में जाने में कोई आपत्ति नहीं थी। परछाई चुपचाप किनारे पर घुटने टेक रही थी। उसने उन शब्दों के पीछे के अर्थ को प्रतिबिंबित करने की हिम्मत नहीं की। वह जानता था कि उसे केवल वही करना है जो उसे बताया गया था। कुछ और व्यवस्था करने के बाद जून वू याओ अब और नहीं रहे। छाया अंधेरे में फीकी पड़ गई और पूरी तरह से गायब हो गई। अदिति के कमरे में जब वह बार बार अपने हाथों को धोती और रगड़ती थी तो उसकी भौहें तन जाती थी। केवल यह सुनिश्चित करने के बाद कि उन पर खून की गंध का कोई निशान नहीं था, वह मेज पर चली गई। गहरे हरे मनके को घूरते हुए नन्हा कमल चुपचाप खड़ा रहा। उसे अपनी उंगलियों के बीच में घुमाते हुए जैसे ही उसने उसे चांद की ओर रखा और उसकी ओर देखा। अभी भी दर्द होता है? अदिति ने लिटिल लोटस से नीरसता से पूछा। लिटिल लोटस एक पल के लिए थोड़ा हैरान हुआ क्योंकि उसने अपना सिर उठाया और अपने छोटे से माथे को रगड़ा। अब दर्द नहीं होता। उनके गुलाबी चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान थी। इससे पहले जब जून वू याओ ने काली वस्तु को वापस ले लिया था तो सारा दर्द तुरंत गायब हो गया था। थोड़ी सी भी असुविधा महसूस किए बिना लिटिल लोटस को खुद पर संदेह होने लगा कि क्या वास्तव में उसे किसी इंसान ने चोट पहुंचाई है।
यहाँ आओ, अदिति ने अपने चेहरे पर अभिव्यक्ति के संकेत के बिना लिटिल लोटस को इशारा किया। नन्हा कमल जल्दी से उस पार चला गया। अदिति ने अपना माथा चेक करने के लिए अपनी फ्रिंज उठाई। सावधानीपूर्वक जांच करने के बाद और जब उसे किसी चोट का कोई निशान नहीं मिला तो क्या उसने आखिरकार आराम किया, क्योंकि उसकी आंखें कोमल हो गई। भविष्य में कुछ मत करो, बस उसे रहने दो। अदिति ने महसूस किया कि जून वू याओ उतने कोमल नहीं थे जितने कि वे सतह पर दिखाई देते थे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह मोजुआन के साथ हुई घटना थी फी या कुछ समय जब उसके पास खून की गंध थी, वे सभी चेतावनी के संकेत थे। जून वू याओ मजबूत थी, उससे कहीं ज्यादा मजबूत जिससे वह अब तक मिली है। वह एक ही समय में शक्तिशाली होने के साथ साथ रहस्यमय भी था और उसने एक खतरनाक आभा बिखेरी। वह वास्तव में नहीं चाहती थी कि जब वह अभी भी कमजोर और शक्तिहीन थी तब वह उसका विरोधी हो। जब तक वह उसे उकसाता नहीं है तब तक वह परेशान नहीं करेगी कि वह क्या करता है। हालांकि अगर वह सीमा पार कर जाता है तो वह उसे बताएगी कि उसे धोखा नहीं देना है। लेकिन नन्हे कमल का दम घुट गया। अपने अंतर्ज्ञान के आधार पर वह महसूस कर सकता था कि आदमी बेहद खतरनाक था और जब उसने देखा कि वह अपने गुरु के बहुत करीब है तो वह मदद नहीं कर सका, लेकिन उसकी पीठ पर ठंडक महसूस हुई। हालांकि वह आदमी सतह पर मुस्कुरा रहा था, लेकिन इसने उसे एक ऐसी ठंडक दी जो हड्डी तक गहरी थी। वह मुझे चोट नहीं पहुंचाएगा। अगर उसने उस पर कुछ भी खतरनाक करने का प्रयास किया होता तो वह पहले ही कार्रवाई कर चुकी होती। वह अभी समझ नहीं पा रही थी कि वह क्यों अटका हुआ था। वह वास्तव में अपनी खुद की एक लीग में था, भले ही वह यहाँ लिन पैलेस में नहीं था। इस दुनिया में उसे नहीं लगता था कि किसी के पास उसे कोई बड़ा नुकसान पहुंचाने की क्षमता है। इसके अलावा उसने बार बार उसका आभार चुकाने के बहाने का इस्तेमाल किया था। उसे यह एक ऐसा मजाक लगा। छोटी काली बिल्ली टेबल पर चुपचाप लेटी थी, अदिति की ओर देखते हुए अपनी लंबी पूंछ घुमा रही थी। अदिति का स्वभाव अधिक नहीं था। जब तक आप उसे परेशान परेशान या उत्तेजित नहीं करते और उसे अकेला नहीं छोड़ते, तब तक वह आमतौर पर विनम्र और अलग थलग रहती थी। हालांकि यदि आपने उसके साथ खिलवाड़ किया तो परिणाम अकल्पनीय थे। उस रात पहाड़ों में लगी वह भीषण आग जिसने सब कुछ भस्म कर दिया, किसने सोचा होगा कि अपराधी इतनी हानिरहित और शांत दिखने वाली लड़की होगी? उसने उस विला में सब कुछ जला दिया था जिसमें उसका एकमात्र परिवार और उसका दुःस्वप्न भी शामिल था। अदिति बिल्कुल वैसी ही थी। वह आमतौर पर मिलनसार थी और इस बात की ज्यादा परवाह नहीं करती थी कि दूसरे क्या सोचते हैं। हालांकि अगर किसी ने उसे उकसाया होता तो वह उसे तब तक नहीं रोकती जब तक कि दूसरे पक्ष के पास कोई रास्ता नहीं होता। छोटी काली बिल्ली कभी नहीं डरती थी कि वह पीड़ित होगी, क्योंकि भले ही वह वंचित हो, वह बिल्कुल हारने वाली स्थिति में नहीं होगी। विरोधी पक्ष निश्चित रूप से उससे कहीं ज्यादा बुरी स्थिति में होगा। मास्टर, यह मन का, क्या मैं इसका उपयोग कर सकता हूँ? हालांकि लिटिल लोटस कभी नहीं जानता था कि उसका मालिक क्या सोच रहा था, फिर भी वह स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था कि वह उसकी परवाह करती है।
यह पहली बार था जब उसने उसे चिंता दिखाई थी। इतना अच्छा एहसास, इतना गर्म और फजी। क्या है वह? अदिति अपने आप को रोक नहीं सकी और उसने उसके हाथों में गहरे हरे रंग के मनके को देखते हुए पूछा। अलंकृत लकड़ी के मनके। यह संविदात्मक आत्माओं को उनकी साधना में सहायता कर सकता है। यह दूसरी बार है जब मैंने इसे देखा है। मैंने इसे एक बार स्पिरिट वर्ल्ड में देखा था। यह नहीं सोचा था कि मुझे वास्तव में यहाँ भी कोई मिल सकता है। लिटिल लोटस उत्साह से चहक रहा था इस अलंकृत लकड़ी के मनके की उपस्थिति के साथ। इससे पहले वह जिस दयनीय स्थिति में था उसकी तुलना में वह इसके बारे में पूरी तरह से भूल गया था। किसी को यह जानना था कि यह साधारण दिखने वाला मनका वास्तव में एक अत्यधिक मांग वाला खजाना था जो संविदात्मक आत्माओं को उनकी खेती में सहायता करने के लिए बहुत कीमती था। आप खेती भी कर सकते हैं, अदिति ने आश्चर्य से अपनी भौहें उठाईं। उसने शुरू में सोचा था कि संविदात्मक भावनाओं को मजबूत करने का एकमात्र तरीका व्यक्ति की साधना है। ऐसा लगता है कि इसमें और भी बहुत कुछ था। यदि संविदात्मक भावना अपने दम पर खेती कर सकती है तो क्या इससे बहुत समय और मेहनत नहीं बचेगी? उसे जून वू याओ को कुछ श्रेय देना था, कम से कम उसने कुछ योग्य मुआवजा दिया।